अब करने वाले दोस्तों कि क्या बढ़ने चाहते है दोस्तों ग्राफिक डिजाइनर और आप चाहते हैं कौण सा पिसी ले आपको समझमें नहीं आप आ रहा है तो आज यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉटेंट है अगर आप भी ले लोगे तो थोड़ा थोड़ा हैंग करेगा तो यहां पर बात होती है आपको किस तरीके से यूज़ करना है मेरा इंटल को राई 3 का प्रोसेसर है जिसमें की दो कोर ही होगा और यहां पर बात करते हैं दूस्तों कि HDD यज़्स करें लेकिन मैं बतामें चाहता हूं कि अगर आपको फोड़ के लेसी में जिससे कि आपका ग्राफिक काम हो सकता है जो पहले तो फर्स्ट आफ बात करते हैं दूस्तों सबसे इंपोर्टेंट होता है कि आपके पॉकिट मनी क्या करता है कुछ ऐसे वैकती है जो लाग रुपया भी लगा सकते हैं लेकिन आज के स्वीडियू में बात करने वाले जो एक्शुल में जरूरी क्या हो लेकिन यहां पर कुछ कुछ आपको ध्यान रखना पड़ेगा जैसे आपको जब लैप्टॉप या पीसी लोगे तो छोटा सा बात यह है कि आपको यह बी मैं बता देता हूं कि लेना चाहिए देखो और यह इंपॉर्टन तब रखता है कि आपको किस तरीके से यूज़ करना है मैं अगर गाउं चले जाओ तो वहाँ पर तो यार पीसी ही बेच जाएगा मस्त आराम से बैट गया आराम से काम कर लिया लेकिन जब मैं बाहर जाता हूं तो मुझे लैप्टॉप की ने को कि वह थोड़ा सा स्लो होता है PC के काउड़ें PC का बहुत ज़्यादा क्योंकि बहुत ज़्यादा अरिया में रहाता है तो इयर अराम से पास हो जाता जिसके कारण PC उतना पूंटाप एक ग्राफिक बनने के लिए क्या आपको छीज़ाहिए तो देखो यहां पे मैं बताता हूं पहरा बाद से वी इस टो तो तो आपको बूटिंग का इस्पिट पहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएगा चाहे वो विंडो हो या तो कोई अप्लिकेशन अगर आप किसी अप्लिकेशन को अन कर रहे हो तुरंद अन हो जाता है तो आपको बहुत ही मज़ा आता है उस सफ्टर को चलाने में महन के चलो मैं सब्सक्राइब करने में खुल रहा है धीरे-धीरे ग्राफिक वर्क कर रहा है तो मज़ा नहीं आ लेकिन उसी जगह पर काफी ज़्यादा असान बना देता है तो यहां पर मैं बात करने वाला हूं कि आपको हमेशा ध्यान रखने हैं दोस्तों SSD ले लेना SSD आप 128GB ले सकते ह आपको जो आपको लगे बजट में क्योंकि SSD बहुत ही costly होता है इसी नहीं होता है सबको बाय करना बतला 128GB लोगे तो अप्रॉक्सिमेट आपको 1500-2000 पर लग जागा ठीक है और उसके बाद आपको एक से ध्यान लखना आपके लैप्टॉप या केम्पूटर में मिनिममम 8GB लेकिन 8GB मिनिममम चाहिए जो की यूज करने के लिए 8GB से नीचे जाते हो यार इतना ज्यादा लाइक करेगा आपको मजाई नहीं आगा चलाने में ठीक है तो यह सब चीज ध्यान है अगर आपको A4GB RAM में यूज करना है तो आपको बहुत ही पुराना वर्जन में चले जा लेकिन अगर लेटेस्ट वर्जन यूज करना है अगर फोडोसॉफ का तो आपको 8GB जाना पड़ेगा चिक उसके बाद बात करते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट ग्राफिक कार्ड का तो अभी तो GPU यूज कर रहा है फोडोसॉफ लाइक तो आपको यहां पर ध्यान देना क लेकिन आने वाले समय में हो सकता है अभी तो सबसे अच्छा एंवीडिया का ही ग्राफिक्स कार्ड ले लेना तो पहला चीज में बताया जो कि आपको उसमें विंडो स्टॉल होनी चाहिए ऐसा नहीं करना कि स्टॉल कर लेना सेकेंड बात ही दोस्तों ग्राफिक कार्ड थ करने का चाहता है इस तरीके से तीन जिस तो आपको हमेशा कम पलसरी ध्यान रखना एक ग्राफिक डिजाइनर बनने के लिए उसके बाद एक छोटा सा टीप है दोस्तों इंटल को राइधिरी का प्रोसेसर या आई-फाइब का प्रोसेसर यह सब में दो को दिखने को मिलता है और वही डिफार को दिखं़ विलता है इस को में होता हिए टो समय लेता लेकिन लेकर और धात करें आई वाह अच्छी में होना घ्यान और साथ अपको एक शिक्स ध्यान रखना ए तो बूटिंग स्पीड होगा ऐसा नहीं कि HDD में काफी ज्यादा स्लो जाता है आप जो काम करना चाहते हो वह काम बहुत देर से करोगा तो आपको एक्चुल में रिटेट फिल होता है लेकिन अगर आपका काम बहुत ही फास्ट होता है तो आप उसमें और भी ज्यादा अपन पाल दिखा सकते हो तो यह सब दोस्तों बहुत ही वैलू रखता है कि अगर आप कोई भी PC लेना चाहते हो तो यह सब देखना और अगर बात करो जो अभी मैं आपको बता रहा हूं स्टार्टिंग में अप्रॉक्सिमेट सिक्स्टी तॉजन है इस टाइप का लैप्टॉप आपको बाय कर सकते हो और यार अगर पैसा लगाना बात करें तो बहुत उपर तक लगा सकते हो जितना उपर जाओगे उसना भी कम ही पड़ता है अगर आप पांच लाग के PC में अगर वीडियो एडिटिंग करते हो तो भी हलका फलका लाइक दिखने को मिलेगा अगर आप आप स्टार्टिंग कर रहे है तो आपको एड़ एक फ्रॉक्सीमेट तो लगाना ही चाहिए तो इसी तरीके दोस्तों इस विडियो को सभात्रे अगरु आओज Steau huh